PARAMPARA HINDI MOVIE समीक्षा। PARAMPARA YASH Chopra द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ तिरानवे की हिंदी action drama film है। यह आखिरी बार था जब Chopra ने अपने production house के बाहर किसी film का निर्देशन किया था। इसमें SUNIL DUTT, VINOD KHANNA, Aamir Khan, Saif Ali Khan, Neela, Raveena Tandon, RAMYA KRISHNAN और ANUPAM KHER हैं। यह Saif और Ramya दोनों के लिए Bollywood डेब्यू का प्रतीक था। PARAMPARA को उच्च उम्मीदों के साथ 14 मई उन्नीस सौ तिरानवे को दुनिया भर में रिलीज किया गया था। रिलीज होने पर film को आलोचकों से मुख्य रूप से नकारात्मक समीक्षा मिली, जिन्होंने कहानी, लेखन, अभिनय और संवादों की आलोचना की, लेकिन Chopra के निर्देशन की प्रशंसा की। व्यावसायिक रूप से film बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। धनी ठाकुर भवानी सिंह भारत के एक दूरदराज के इलाके में रहते हैं, जहां गोरा शंकर के नेतृत्व वाले एक स्थानीय जिप्सी कबीले के साथ उनकी तीव्र प्रतिद्वंद्विता है। PARAMPARA निर्देश देती है कि मतभेदों को एक पहाड़ी की चोटी पर एक गोली पिस्तौल द्वंद्व से हल किया जाता है। वर्षों पहले भवानी सिंह ने गोरा शंकर के पिता के खिलाफ द्वंद्व युद्ध लड़ा और उन्हें मार डाला। भवानी का बेटा पृथ्वी लंदन से लौटता है और शंकर और उसके साथियों से दोस्ती कर लेता है, जिससे उसके पिता को बहुत निराशा होती है। जैसे जैसे पृथ्वी करीब आता है, उसे शंकर की बहन तारा से प्यार हो जाता है। हालांकि उसके पिता ने पृथ्वी की शादी एक उच्च वर्ग के परिचित की बेटी के साथ तय की है। पृथ्वी अपना मन नहीं बना पाता है और अंततः अपने पिता की इच्छा के विरुद्ध तारा से विवाह कर लेता है और बाद में अपने पिता की पसंद की लड़की राजेश्वरी से विवाह कर लेता है। बाद में भवानी सिंह को पता चलता है कि तारा ने पृथ्वी के बेटे को जन्म दिया है और गुस्से में आकर वह अपने आदमियों को जिप्सी कॉलोनी पर हमला करने और तारा, उसके बेटे और रास्ते में आने वाले किसी भी व्यक्ति को मारने का आदेश देता है। ठाकुर के लोगों ने शिविरों में आग लगा दी, जिससे तारा की मौत हो गई, लेकिन उसके बेटे रणवीर की नहीं। शंकर, जो हमले में बच गया, बदला लेने के लिए भवानी सिंह को मारने के लिए आगे आया, लेकिन उसे गिरफ्तार कर लिया गया और जेल में डाल दिया गया। पृथ्वी अपने पिता से कहता है कि वह कभी भी उसकी उपस्थिति को स्वीकार नहीं करेगा और उसी घर में रहने के बावजूद उसके पिता कभी उसकी आवाज नहीं सुनेंगे। फिर राजेश्वरी अपने पति का सम्मान और प्यार अर्जित करते हुए उसे बचाए गए रणवीर से मिलवाती है। राजेश्वरी एक बेटे प्रताप को जन्म देती है, जिसे भवानी सिंह अपने सच्चे पोते के रूप में पहचानता है।
रणवीर और प्रताप दोनों को पृथ्वी और राजेश्वरी द्वारा एक ही घर में पाला जाता है, लेकिन दोनों लड़कों को अंतः एहसास होता है कि दोनों के बीच एक अंतर है। गोरा शंकर को जेल से रिहा कर दिया जाता है और वह भवानी सिंह को पिस्तौल द्वंद्वयुद्ध के लिए चुनौती देने के लिए लौटता है, लेकिन इससे पहले कि बूढ़ा व्यक्ति प्रतिक्रिया दे पाता, पृथ्वी हस्तक्षेप करता है और कहता है कि द्वंद्व बराबरी के बीच लड़ा जाना चाहिए और शंकर को उसके पिता से नहीं, बल्कि उससे द्वंद्वयुद्ध करना चाहिए। शंकर, जो अभी भी पृथ्वी को अपने दोस्त के रूप में देखता है, अनिच्छा से स्वीकार करता है और द्वंद्व अगले दिन के लिए निर्धारित होता है। पृथ्वी चुपचाप अपने पिता का आशीर्वाद लेता है और अकेले पहाड़ी पर चला जाता है। द्वंद्वयुद्ध में शंकर और पृथ्वी दोनों अपनी पिस्तौलें लेते हैं और एक दूसरे से दूर जाने लगते हैं। जैसे ही मुड़ने और गोली चलाने की आवाज सुनाई देती है, दोनों आदमी मुड़ते हैं और निशाना साधते हैं, लेकिन केवल शंकर ही गोली चलाता है, जिससे पृथ्वी की छाती में गोली लग जाती है। वह तुरंत पृथ्वी के पास भागता है, जो बताता है कि उसने कभी अपनी बंदूक लोड नहीं की। जैसे ही पृथ्वी मर जाता है, वह शंकर से रणवीर को उसके पिता से दूर ले जाने के लिए कहता है, यह आशा करते हुए कि छोटी मोटी प्रतिद्वंद्विता में अब और खून नहीं बहाया जाएगा। पृथ्वी के अंतिम संस्कार में भवानी सिंह और गोरा शंकर दोनों अपनी तलवारें निकालते हैं और एक दूसरे को चुनौती देते हैं, लेकिन राजेश्वरी द्वारा रोक दिया जाता है। शंकर रणवीर को ले जाता है और हमेशा के लिए क्षेत्र छोड़ देता है। वर्षों बाद पृथ्वी के दोनों बेटे कॉलेज में अजनबियों के रूप में मिलते हैं, एक दूसरे की पहचान नहीं जानते। पहले प्रतिद्वंद्वी दोनों करीबी दोस्त बन जाते हैं, लेकिन जब प्रताप रणवीर के घर पर गोरा शंकर को पहचान लेता है तो दोनों को तुरंत एहसास होता है कि उनका अतीत जुड़ा हुआ है, लेकिन वर्षों तक अपने अपने अभिभावकों से प्रभावित रहने के बाद वे एक दूसरे के परिवारों के प्रति नफरत साझा करते हैं। रणवीर ने अपनी मां की हत्या के लिए भवानी सिंह को दोषी ठहराया, जबकि प्रताप ने अपने पिता की हत्या के लिए शंकर को दोषी ठहराया। शंकर और राजेश्वरी की लड़ाई को समाप्त करने के प्रयासों के बावजूद, जो केवल त्रासदी को जन्म देगी, रणवीर अपने दादा भानवी सिंह को द्वंद्वयुद्ध के लिए चुनौती देता है। वर्षों पहले अपने पिता के शब्दों को दोहराते हुए प्रताप कहते हैं कि द्वंद्व बराबरी के बीच लड़ा जाना चाहिए और इसके साथ ही चुनौती भी तय हो गई है। अगले दिन प्रताप राजेश्वरी के साथ और रणवीर शंकर के साथ आता है।
जैसे ही लड़ाई शुरू होने वाली होती है, भवानी दूर से देखने के लिए अपने घोड़े पर सवार हो जाते हैं। दोनों भाई एक दूसरे की ओर पीठ कर लेते हैं और आगे बढ़ने लगते हैं। जब वे ऐसा करते हैं तो उनके दादाजी उन्हें देखते हैं और उन्हें अपने बेटे पृथ्वी के दर्शन होने लगते हैं क्योंकि वह रणवीर और प्रताप दोनों को देखते हैं। मुड़ने और गोली चलाने का संकेत दिया जाता है और दोनों व्यक्ति सहजता से मुड़ते हैं और गोली चलाते हैं, केवल यह देखने के लिए कि उनके बीच उनके दादाजी ने उनकी दोनों गोलियां ले ली हैं। जैसे ही भवानी लड़खड़ाकर जमीन पर गिरती है, वह पृथ्वी के लिए चिल्लाता है और अपने बेटे को खोने की वर्षों की पीड़ा का खुलासा करता है। भाई गिरे हुए बूढ़े व्यक्ति के पास दौड़ते हैं, जो अपने अंतिम क्षणों में उन्हें अपने अफसोस के बारे में बताता है और आशा करता है कि उसकी मृत्यु के साथ कोई और रक्तपात न हो। अंतिम संस्कार के बाद रणवीर और प्रताप अलग अलग रास्ते पर जाने वाले हैं, लेकिन पहली बार एक दूसरे को भाइयों के रूप में गले लगाने के लिए रुकते हैं।